एक सुंदर गाँव में जो हरे भरे पहाड़ियों के बीच बसा था, एक बुद्धिमान पिता अर्जुन और उनकी जिज्ञासु बेटी मीरा रहते थे। उनके पास एक खूबसूरत बगिया थी, जहाँ वे अधिकतर समय साथ बिताते थे। अर्जुन मानते थे कि बगिया जादुई है और उसमें जीवन के कई रहस्य छुपे हैं। एक धूप भरी सुबह मीरा को बगिया में एक अजीब सा बीज मिला। वह उसे अपने छोटे हाथों में लेकर दौड़ते हुए अपने पिता के पास आई। पापा, ये किस प्रकार का बीज है? उसने बड़े ही उत्सुकता से पूछा। अर्जुन मुस्कुराते हुए बोले, यह एक खास बीज है मीरा। अगर तुम इसे सावधानी और धैर्य से लगाओगी तो यह कुछ अद्भुत बनेगा। दोनों ने मिलकर बीज को बगिया के एक धूप वाले कोने में लगाया। अर्जुन ने मीरा को सिखाया कि इसे धीरे धीरे पानी देना है और कीड़ों से बचाना है। हर दिन वे बीज की प्रगति को देखते। दिन हफ्तों में बदल गए और हफ्ते महीनों में, लेकिन कोई वृद्धि का संकेत नहीं दिखा। मीरा ने आशा खोना शुरू कर दिया। एक दिन मीरा बीज के पास बैठी रो रही थी। पापा, यह क्यों नहीं बढ़ रहा? उसने पूछा। अर्जुन उसके पास बैठे और धीरे से उसके आँसू पोंछे। कभी कभी सबसे सुंदर चीजें बढ़ने में समय लेती हैं। धैर्य एक गुण है, मेरे प्रिय। विश्वास रखो और इसे पालते रहो। अपने पिता के शब्दों से प्रोत्साहित होकर मीरा ने बीज की देखभाल जारी रखी। वह उसे गाना गाकर सुनाती, उससे बातें करती और उसे कठोर मौसम से भी बचाती। उसकी समर्पण कभी नहीं डगमगाई और धीरे धीरे मिट्टी से एक छोटी सी अंकुर निकल आई। मीरा की आँखें खुशी से चमक उठीं। देखो पापा, यह बढ़ रहा है। जैसे जैसे दिन बीतते गए, अंकुर एक मजबूत पौधे में बदल गया और अंततः एक भव्य पेड़ बन गया। उसमें ऐसे फल लगे जो मीरा ने पहले कभी नहीं देखे थे। वे चमकीले और सुगंधित थे, जो उसके धैर्य और कड़ी मेहनत का प्रतीक थे। एक शाम अर्जुन मीरा को पेड़ के पास ले गए और बोले, यह पेड़ केवल एक पौधा नहीं है, मीरा। यह जीवन की यात्रा का प्रतीक है। जैसे इस पेड़ को हमने धैर्य, मेहनत और विश्वास से पाला, वैसे ही हमें अपने सपनों को भी पालना चाहिए। हमारी मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है। मीरा ने अपने पिता को गले लगाया, एक गहरी कृतज्ञता का अनुभव करते हुए। उसे एहसास हुआ कि बगिया वास्तव में जादुई थी, न कि पेड़ के कारण, बल्कि उन शिक्षाओं और प्यार के कारण जो उसके पिता ने उसे दिए थे। उसने खुद से वादा किया कि वह हमेशा इन सबक को अपने दिल में संजोएगी। साल बीत गए और मीरा एक समझदार और दयालु महिला बन गई। उसने गाँव के बच्चों को अपने पिता की शिक्षाएँ साझा कीं, उन्हें धैर्य, कड़ी मेहनत और कभी भी आशा न खोने की प्रेरणा दी। जादुई बगिया फलती फूलती रही और पीढ़ियों के लिए ज्ञान का प्रतीक बन गई। अब बूढ़े हो चुके अर्जुन गर्व से देखते रहे कि उनकी बेटी ज्ञान और प्यार की विरासत को आगे बढ़ा रही थी। उन्हें पता था कि बगिया का असली जादू उन सबक में था जो उसने सिखाए थे और एक पिता और बेटी के बीच के संबंध को मजबूत करने में।
कहानी की सीख धैर्य, कड़ी मेहनत और विश्वास हमारे सपनों को पालने की कुंजी है। यात्रा लंबी और चुनौतीपूर्ण हो सकती है, लेकिन पुरस्कार हमेशा इंतजार के लायक होते हैं।